चलिए तो फिर शुरुआत करते हैं Exercise 6.2 की। और पहला सवाल हमारे सामने लिखा हुआ है, पहले ध्यान से पढ़ेंगे कि करना क्या है सवाल के अंदर। Show that the function given by f x is equal to three x plus seventeen is strictly increasing on R. हमें ये प्रूव करना है कि ये जो फंक्शन दे रखा है ये क्या होगा, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा सभी रियल नंबर्स के लिए। तो ये जो सवाल है इसको हम दोनों तरीके से करके देखेंगे जो हमने पिछले लेक्चर में सीखे थे। किसी भी फंक्शन को इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग प्रूव करने के लिए दो मेथड हम सीख चुके हैं, दोनों को इसके अंदर अप्लाई करके देखेंगे। मैं एक बार आपको याद दिला देता हूँ वो दोनों मेथड क्या-क्या थे। तो डेफिनेशन वन के अकॉर्डिंग अगर आप किसी भी फंक्शन को इंक्रीजिंग प्रूव करना चाहते हैं, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले आपको x one is less than x two लेना पड़ेगा और उसके बेस पर ये प्रूव करना पड़ेगा कि एफ एक्स वन जो है वो एफ एक्स टू से क्या है, लेस है। तो अगर एक्स वन एक्स टू से छोटा होता है, x one is less than x two, और उसके बेस पर f x one f x two से छोटा हो जाता है, तो आप ये प्रूव कर पाएंगे कि आपको जो फंक्शन दिया गया है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। तो ये तो एक तरीका है। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये है कि अगर हम थ्योरम वन के अकॉर्डिंग करते हैं, अगर हम ये प्रूव कर देते हैं कि f dash x greater than zero है, यानी कि जो भी फंक्शन हमें दे रखा है अगर हम उसके डिफरेंशिएशन को ग्रेटर देन ज़ीरो प्रूव कर देते हैं तो भी ये साबित हो जाएगा कि दिया गया फंक्शन क्या है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। तो हम इन दोनों तरीकों को उस सवाल में अप्लाई करके देखेंगे। तो पहला जो मेथड है उसके लिए हमें लिखना पड़ेगा let x one comma x two belongs to R such that such that x one is less than x two. इसके बाद हम क्या करेंगे, इनको धीरे धीरे उस फंक्शन में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। मतलब ये एक्स वन को हम three x one plus seventeen बनाने की कोशिश करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम थ्री से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इधर आ जाएगा थ्री एक्स वन और उधर आ जाएगा थ्री एक्स टू। इसके बाद हम क्या करेंगे, सेवनटीन जो है उसको दोनों साइड ऐड कर देंगे, तो three x one plus seventeen is less than three x two plus seventeen. तो इस तरह से एक्स वन एक्स टू से शुरुआत की और अब ये, अ, उसमें कन्वर्ट हो चुका है फंक्शन में। अब इसकी जगह पर हम क्या लिख देंगे, एफ एक्स वन, और उसकी जगह पर हम क्या लिख देंगे, एफ एक्स टू। तो अगर हम शुरुआत करते हैं x one is less than x two से और f x one is less than f x two आ जाता है, तो प्रूव हो जाता है कि हमारा जो फंक्शन है वो क्या है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन है। और मान लो कि x one is less than x two होता, लेकिन अगर f x one f x two से बड़ा आ जाता तो ये फंक्शन स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो जाता। लेकिन फ़िलहाल अगर ये इससे छोटा है और फंक्शन भी एफ एक्स वन भी एफ एक्स टू से छोटा हो जाता है, तो इस बेस पर कहा जा सकता है कि फंक्शन जो है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है।
तो एंड में हमने लिख दिया है कि thus f x one is less than x two implies that f x one is less than f x two. X one x two से छोटा है तो उससे क्या साबित होता है, f x one f x two से छोटा है। तो इस बेस पर कहा जा सकता है कि हमारा जो फंक्शन है वो strictly decreasing, sorry increasing function है। मुझे यहाँ पे इंक्रीजिंग लिखना था। तो अब इस फंक्शन को स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग प्रूव करने के लिए हम दूसरा मेथड करेंगे। तो ये जो मेथड है इसे फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट के नाम से जाना जाता है। जो भी हमें फंक्शन दिया जाता है सबसे पहले हम उसका डेरिवेटिव फाइंड करते हैं और ये देखते हैं कि उसका साइन जो है वो पॉजिटिव आएगा या फिर नेगेटिव आएगा। तो इसका डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो f dash x is equal to three x का क्या हो जाएगा थ्री और सेवनटीन का हो जाएगा ज़ीरो। फाइनली हमें थ्री मिलेगा और थ्री जो होता है वो क्या होता है ग्रेटर देन ज़ीरो। तो हम लिखेंगे because f dash x is greater than zero, greater than zero या फिर आप पॉजिटिव भी लिख सकते हैं ग्रेटर देन ज़ीरो। तो क्योंकि f dash x greater than zero है तो इसका मतलब ये हुआ कि f x is strictly increasing, strictly increasing on R. तो इससे क्या है ना, काफ़ी जल्दी हो जाता है, इससे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। तो दोनों तरीके से हमने इस सवाल को करके देख लिया है। पहले मेथड में x one is less than x two लेंगे और प्रूव करके दिखाएंगे कि f x one is less than f x two. दूसरे मेथड में कुछ खास नहीं है, जो भी फंक्शन दिया गया है उसका डेरिवेटिव फाइंड करो और डेरिवेटिव तुम्हें दिखे कि ज़ीरो से बड़ा है तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, और अगर डेरिवेटिव ज़ीरो से छोटा है तो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। अब कोई बच्चा ये भी पूछ सकता है कि अगर डेरिवेटिव ज़ीरो के इक्वल आ जाए तो क्या कहेंगे। तो ऐसे केस में जो फंक्शन होता है वो एक कांस्टेंट फंक्शन होता है, ना तो वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होता ना वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग, वो उसका ग्राफ एक सीधी लाइन आ जाता है। ठीक है, तो ज़्यादातर सवाल जो हम करेंगे अपनी एक्सरसाइज में वो इसी मेथड से करेंगे क्योंकि ये एक सिंपल मेथड है। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगले सवाल को देखते हैं।